हलो एर्ड़ीवन, वेल्कम तू स्टेटी एंड ग्रो यूट्व प्लेटफॉर्म इन दिस वीडियो आई विल टीच यू इरिगेशन सिस्टम इरिगेशन सिस्टम वह सिस्टम है जिस सिस्टम से क्रॉप को टाइम टू टाइम वाटर की सप्लाई की जाती है अगर water की supply नहीं होगी तो crop सूख जाएगी और destroy हो जाएगी अच्छे production के लिए irrigation system एक important system है तो start करते हैं इसके definition part से कि the supply of water to crop at different interval is called irrigation अलग-अलग time पे पानी provide करना फसल को irrigation कहलाता है the time and frequency of irrigation varies from crop to crop different crop के लिए जो time होता है irrigation का वो अलग-अलग होता है अलग-अलग soils के लिए भी अलग होता है और season के हिसाब से भी irrigation होता है जिसे rainfall में irrigation की कम जरूत होती है क्योंकि जब बारिस का time होता है तो automatically crops को पानी मिल जाता है similarly अगर बात करें गर्मी के season की तो गर्मी के season में crops को irrigation की ज़्यादा जरूत होती है क्योंकि उस time temperature ज़्यादा होता है तो ज़्यादा interval ज़्यादा जल्दी उनको पानी चाहिए होता है तो यह थी इसका definition part नेक्स्ट बात करता है method of irrigation की तो इसमें दो method की हम बात करेंगे पहला है transitional method और second है modern method traditional method ऐसा method है जो परंप्रागत method जिसको कहा जाता है जो पुराने time से चला आ रहा है इसमें first है mode irrigation system या फिर pulley system इस system में क्या होता है कि एक बेल से एक रस्सी को बांदिया जाता है और उस रस्सी से एक बड़ी सी बाल्टी अटेच होती है तो जब बेल आगे मूँ करता है तो वो बाल्टी में कुए का पानी भड़ जाता है और वो उपर आता है और उससे सिचाई की जाती है तो इसको बोलते हैं mode या pulley system तो इस pulley system के बाद जो next है वो है chain pump chain pump system में दो roller होते हैं और उन roller पे एक chain लगी होती है और उस chain से buckets बंदी होती है तो जैसे ही roller move करते हैं तो buckets नीचे आती है और उससे water भड़ जाता है और जब workets उपर जाती है तो वापे उपर उसको खाली कर दिया जाता है तो इस तरह से ये chain pump system होता है ये भी एक traditional method है नेक्स्ट बात करते हैं डेकेली या फिर डेकली irrigation system की इसमें manually जो किसान होता है वो अपने हातों से पानी घीजता है और उसको फसल को सिचाई के रूप में देता है तो ये है डेकली irrigation system next है राहत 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 irrigation system में एक roller होता है जिसमें buckets लगी होती है और जैसे ये roller घुमता है तो वो buckets फिल होके उपर आ जाती है और उपर से उस PAANY को use कर लिया जाता है तो ये है राहत irrigation system की इस तरह कि buckets होती है और ये पानी के source से पानी नीचे से उपर लेके आती है और उपर इसको और करके यूज कर लिया चाता है तो यहाँ पर चार टाइप के ट्रेंडिशनल मेतड थे मॉट इरिगेशन सिस्टम, चैन पंप, डेकली और रहत नेक्स्ट बात करते हैं modern मेतड्स की modern मेतड में जो important मेतड है फर्स्ट है इंप्रिंकल सिस्टम, इस प्रिंकल सिस्टम में क्या होता है इसको बोलते हैं fountain system, fountain system में fontains लगा दिये जाते हैं और यह pipe से connected होते हैं उस pipe में water आता है और वो water इन fountain से पूरे जो crops होती है उसमें मिल जाता है तो यह है sprinkler system next है drip system, drip system में pipe को plants की जो roots होते हैं उनके सारे सारे बिचा दिया जाता है और इनमें छेद कर दिया जाता है तो pipe के छेदों से जो roots होते हैं उनमें drip करकर के water की supply होती है और यह एक irrigation का सबसे अच्छा और efficient method है तो यह था drip irrigation system जिसमें pipes को बिचा दिया जाता है root तक पानी की supply हो तो यहाँ पर दोनों type के method हमने discuss किये modern irrigation system and traditional irrigation system तो यह था irrigation related lecture अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें और channel को subscribe करें